हे एवरिवन आज मैं आपके लिए लेके आए हूँ ब्योटिफुल से डी आइवाई दोस्तों डी आइवाई का मतलब होता है डू इट यूरसेल्फ अपनी द्वारा बनाई गई क्रेटिव चीजे जो कि आज मैंने भी कुछ बनाई है तो आपके साथ शेयर करूंगी कैसे बनाई है कौन सा पेंट यूज करा है किस तरीके से कट किया है तो ये सब आप इस वीडियो में जानेंगे और अगर दोस्तों आपने लास्ट वीडियो नहीं देखी थी तो ये भी जरूर देखा कीजिए क्योंकि देखे ये जो है ना मैंने ऊपर के पोर्षन से मैंने वह वाला क्राफ्ट बनाए था और नीचे के पोर्षन से मैंने ये फ्रॉक और जो कैट है ना वह बनाए थी तो इस तरीके से मैं पहले मार्क कर लेती हूँ चाहे आप पर्मनेंट ले लीजे, चाहे आप नॉर्मल मार कर दे लीजे, तो दोस्तों यह जो मैं बना रही हूँ ना, वॉल बॉट्टी का, मैंने इस तरीके से इसका आटा जो है वो गूत लिया है, हलका हलका पानी डालके, इससे मैं फ्रॉप की जो आइज होती है, I mean मैड कमपनी का होता है, इससे क्या होता है, दोस्तों अगर आपका बेस, वाइट कलर का होगा ना, तो आप कोई भी अपनी मन पसंदीता, जो भी कलर करेगा, इसमें बहुत अच्छे से ग्रेस आता है, तो सबसे पहले मैं बॉटल में जो बेस कलर है, वो वाइट कर लेती हूँ, आप इनामल कलर भी वाइट कर सकते हैं, वो जल्दी सूपता नहीं है, प्राइमर जल्दी सूप जाता है, तो इस तरीके से आप देख रहे हैं, मैं डग की मैंने आइस भी बना ली और सब में मैंने प्राइमर कर लिया, दोस्तों मैंने ये दोनों DIY एक साथ बनाए थी, तो मैंने skin color कर लिया है, skin color दोस्तों मैं लेके आई थी, acrylic color से मैंने skin color कर लिया, दूसरा दोस्तों ये cat है, और ये में पस पुराना owl पड़ा हुआ था, तो इसे मैंने white color कर दिया, क्योंकि मैं cat को white बनाना चाहती थी, थर्ड दोस्तों मैंने ये जो butterfly थी ना, इसको मैंने yellow color कर दिया है, क्योंकि butterfly yellow ही अच्छी लगती है, तो इसमें yellow और black का combination करके न, इसके फर वगएरा सब बनाए थी, मैंने, तो दोस्तों ये frog है, अब इसमें mehndi color बनाना था, तो में पस yellow color था, और हलका सा मैंने black color mix कर आ है, दोस्तों ये सब जो मैं color कर रही हूँ ना, ये है enamel color बर्जर कंपनी के, जो कि हम अपने door और खिड़की वगएरा में करते हैं, ये वही color है, दोस्तों, मैं बार-बार कहती हूँ, कि मैं ज्यादा तर enamel color ही use करती हूँ, तो दोस्तों, ये mehndi color बन गया मेरा, थोड़ा सा मैंने इसमें हलका-हलका black color mix किया, तो ये इतने अच् होते हैं, वो है, तो punk भी मैंने plastic ये bottle से ही बनाए थी, तो इस तरीके से मैंने eyes बना लिए, पहले मैं draw कर लेती हूँ, ये smile और ये जो eyes है, ये मैंने acrylic color से बनाई है, acrylic color आपको stationery की shop से easily मिल जाएंगे, या आप online भी purchase कर सकते हैं, दोस्तों, मैंने butterfly का look देने के लिए, ये म equal color का black भी आ गया था, तो ये देखिए, इस तरीके से मैंने इसको stapler से attach कर दिया, जो इसके punk थे और इसके आगे के जो eyes के उपर जो होते हैं, ये इस type से ये भी मैंने इसको attach कर दिया, stapler से, तो बहुत अच्छे से stapler से attach हो गया था, ये जो था मेरा एक ऐसी वेस्ट जो थ इस तरीके से आप यूज कर सकते हैं, अब मैंने जो ये मेरा फ्रॉग था, इसको मैंने अच्छे से उसको हाइलाइट कर दिया, ये देखिए, ये जो कलर है, ये मैं अक्रिली कलर यूज कर रही हूँ, क्योंकि अक्रिली कलर जो है वो फैलते नहीं है, मैं बार बार कहती बस इसमें मैने जब मिटी भर दी तब ही ये टिक रहा था, नहीं तो ये ऐसे ना और गी को गिर रहा था, क्योंकि जो इसकी आई सी ना वो भारी हो गई, और जब बार बार जो है, जो मैंड़ ओड्रान आग जो मैंने जब तक इसमें प्लांट नहीं लगाया, जब तक ये बिल्कुर खड़ा नहीं हुआ, तो यह cat भी बना ली, तो देखे, last look, देखे, दोस्तों, कितना प्यारा लग रहा है, अभी तो इन में plants नहीं लगे है, अभी मैंने इसमें plants भी लगाए है, कौन कौन से plants किसमें लगाए हैं, तो ये भी आप जान लीजिए, बिना plants के भी मैंने लगाया, Z plant, ये मैंने किसी को gift कर दिया, next मैंने लगाई ये चश्मी शांटी मी rubber plant, ये मैंने लगाया, spider plant, इसमें मैंने लगा दिया, परसलेन का plant, और इसमें मैंने वान वींग ज्यू लगा दिया, तो दोस्तों, सारे के सारे pots ना, बहुत ही प्यारे लग रहे थे, आपको कैसे लगे, ये जरूर बताएगा, अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए,